Welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपको ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर अपने देख रहे हो। और ये डिज़ाइन सिर्फ दो सिलाई में हम बना करके तैयार करेंगे। मैंने कुछ डिफरेंट तरीके से इस डिज़ाइन को बनाने की कोशिश की है। I hope आपको पसंद आएगा। डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही प्यारा बन रहा है। आप इसको एज ए बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हो, तो आप चाहे तो इसको किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर फुल sweater पे भी बना सकते हो, cardigan, jacket, blouse, muffler, cowl, जो भी आप इससे बनाना चाहते हो, लेडीज़, जेंट्स, बच्चों के sweater, जहाँ भी आप इसको यूज़ करना चाहते हो अपनी क्रिएटिविटी के अनुसार। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। रॉन्ग साइड से देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिख रहा है और राइट साइड से देखिए हमारा ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं थ्री के मल्टीपल में फंदे, तीन से गुणा करके आपने फंदे इसमें रखते जाना है। मैंने यहाँ पर थर्टी थ्री स्टिचेस डाले हुए हैं, तैंतीस फंदों में डिज़ाइन आपको मैं डाल करके बताऊंगी तीन से गुणा करके। तो स्टिचेस भी आपके इसी में एडजस्ट हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली रो सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड से, ध्यान से देखिएगा। पहले क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, धागा आगे, यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, रो वन राइट साइड। अब यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे। शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे। ठीक है, इसी तरह से हम सारी रो ये कंप्लीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे। तो अब देखिए रो वन मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। लास्ट में एक फंदा उल्टा, एक सीधा बना लिया। अब आ जाइए रो टू पर, रॉन्ग साइड से दूसरी रो उल्टी तरफ से। इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें हमने डिजाइन डालना है। पहला फंदा उतारा, धागा पीछे। अब यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे लाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आगे वाले जो दो फंदे हैं, ठीक है, वन टू, इन दोनों में क्या करेंगे, इस फंदे को देखिए इन दोनों फंदों के बीच में से सिलाई को डालेंगे, यहाँ से हम एक लूप निकालेंगे, फिर इस तरह से इन दोनों फंदों का दो का एक कर लेंगे। ये देखिए, अब ये शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, क्या रिपीट करना है, धागा आगे, इन दो फंदों के देखिए पीछे की तरफ से हम सिलाई को इस तरह से डालेंगे बीच में, यहाँ से हम एक लूप निकालेंगे और इन दोनों फंदों को हमने दो का एक कर लेना है। ठीक है, अब इसी तरह से आप ये सारी रो कंप्लीट कर लीजिए। देखिए एक फंदा सीधा, ध्यान से देखिएगा, ये दो फंदों के बीच में हमने पीछे की तरफ से सिलाई को डालना है, फिर इन दो फंदों का हमने दो का एक कर लेना है।
फिर से देख लीजिए, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे। अब देखिए इन दोनों फंदों के बीच में हमने पीछे की तरफ से सिलाई को डाला। अब इन दोनों फंदों का दो का एक कर लिया। तो इसी तरह से देखिए आप ये सारी रो कंप्लीट कर लीजिए। लास्ट में भी एक फंदा सीधा बनेगा और एक उल्टा बनेगा। ये दो सिलाई बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही दो सिलाई हम बनाते जाएंगे। फिर से हम यहाँ से रो वन रिपीट करेंगे और रो टू रिपीट करेंगे और हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन कुछ इस तरह से ही बनता जाएगा। डिज़ाइन अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।